Hello दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप wazirx के अंदर अपनी मर्जी के मुताबिक cryptocurrency बाय या सेल कर सकते हैं अपनी मर्जी के प्राइस के मुताबिक। ठीक है, तो ये आपका यहाँ पर cryptocurrency जो wazirx है उसका मेन इंटरफेस हो जाता है। आपको बीचों बीच ये जो एक्सचेंज का ऑप्शन है इस पर क्लिक करना होता है। ठीक है, और आपको पता ही है कि ये जो ऊपर लाइन है इसका मतलब है कि अगर आपके पास आईएनआर हैं और आप आईएनआर से cryptocurrency खरीदना चाहते हैं तो आपको इस वाले टैब में रहना है। अगर आपके पास यूएसडीटी है या wazirx टोकन है या आपके पास बिटकॉइन है तो आपको इन तीनों में से कोई सा एक टैब चूज कर लेना है। अगर यूएसडीटी है और यूएसडीटी, यूएसडीटी से कोई crypto आप डायरेक्ट खरीदना चाहते हैं तो ये वाला टैब, नहीं तो WRX है तो ये वाला, बीटीसी है, बिटकॉइन है तो ये वाला। ठीक है, और यहाँ पर अगर आप crypto से crypto डायरेक्ट खरीदते हैं और आईएनआर से मतलब रुपीज से crypto खरीदते हैं तो उनमें प्राइस डिफरेंस का और टीडीएस का अंतर आता है, जो आपको पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जो मैं आपको अभी थोड़ी देर में दिखाऊंगा। लेकिन उससे पहले देख लेते हैं बाय और सेल करने का प्रोसेस, क्योंकि इन लोगों ने यहाँ पर कुछ थोड़ा सा बदलाव करने की कोशिश करी है, थोड़ा प्रो करने की और थोड़ा सा डिफिकल्ट करने की भी कोशिश यहाँ पर करी गई है। ठीक है, तो जैसे आपके पास आईएनआर हैं और आप आईएनआर से cryptocurrency खरीदना चाहते हैं, यूएसडीटी को ही हम देख लेते हैं क्योंकि ये 1.19% डाउन भी है पिछले 24 घंटों में। पता नहीं यूएसडीटी का उल्टा ही कुछ चलता है, अगर बाकी सारी crypto ऊपर जाती हैं तो यूएसडीटी नीचे आ जाती है। बिटकॉइन, शिबा इनु ये सब ऊपर ऊपर हैं सारी crypto, और यहाँ पर यूएसडीटी नीचे आ, आ रखी है, पता नहीं क्या है। तो यूएसडीटी आप जैसे खरीदने जाते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले तो ये इन्फो वाला टैब होता है, यहाँ पे भी ये चार टैब आपको देखने को मिलते हैं। उससे ऊपर वॉल्यूम और हाई, जो आज के पूरे दिन का हाई था यूएसडीटी का वो था 89.8 रुपीज़, और जो लोएस्ट गया था वो 88.01 रुपीज़ गया था। मतलब ऑलमोस्ट दो रुपये का अंतर आ चुका है आज ही आज में यूएसडीटी में। फिर आपको यहाँ पर ये इस तरीके से थोड़ा सा अगर आपको कैंडल्स चार्ट वगैरह ये सब देखनी है तो ऐसे दिख जाता है। अगर आपको चार्ट बदलनी है, लाइन चार्ट करनी है तो ऐसे चीज़ें आप यहाँ पर कर सकते हैं। जूम इन जूम आउट वो सब आप देख सकते हैं। फिर मार्केट कैप और जो सर्कुलेशन है, जो टोटल सप्लाई है, पॉपुलैरिटी है, वो सब आप यहाँ पर ये चीज़ें देख सकते हैं। और इनकी जो सोशल मीडियाज़ वगैरह हैं, लिंक्स वगैरह हैं, वो सब आपको इस जो इन्फो टैब है, जो भी crypto आपने चूज़ करी है उस crypto के इन्फो टैब में देखने को मिल जाएगी। फिर ट्रेड का ये जो ऑप्शन आता है ये है असली ऑप्शन, यहाँ पर आपको देखने को मिलती है ये जो प्राइस है, मतलब इस प्राइस के ऊपर इतने अमाउंट खरीदे जा रहे हैं। ठीक है, सॉरी ये रेड है मतलब सेल किए जा रहे हैं, और ये ग्रीन है मतलब खरीदे जा रहे हैं। ठीक है, यहाँ पर अगर आप बाय पे क्लिक कर देते हैं, ये ऊपर बाय का ऑप्शन होता है, तो आपकी crypto खरीद जाएगी यहाँ पर। और आपको यहाँ पर मैंने जैसा कि कहा था मन के मुताबिक प्राइस पे crypto खरीदनी होती है, इसीलिए यहाँ पर लिमिट का ऑप्शन आपको देखने को मिलता है। मतलब मार्केट में जो यूएसडीटी है उसका प्राइस चल रहा है 88 रुपीज़, मतलब अट्ठासी रुपये बीस पैसे, 88 रुपीज़ ट्वेंटी पैसे।
लेकिन आपको इतने पे नहीं खरीदनी, आपको खरीदनी है मान लेते हैं 87 रुपीज़ पे। तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, सिंपली इसको कट करके 87 कर सकते हैं। मतलब अभी ये 1.37% नीचे और गिरे तब आपका ऑर्डर प्लेस हो। आपने यहाँ पर वो प्राइस सेट कर दिया जिस प्राइस पे आप इसे खरीदना चाहते हैं। उसके बाद आपको क्वांटिटी सेट करनी है। मान लेते हैं आपको 10 यूएसडीटी खरीदनी है तो आपको आठ सौ सत्तर रुपये देने पड़ेंगे, क्योंकि सत्तासी रुपये की यूएसडीटी आपको खरीदनी है तो आठ सौ सत्तर रुपये आपको देने पड़ेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद बैलेंस में, मेरे अभी यहाँ पर बैलेंस में तो कुछ भी नहीं है, लेकिन आपको भी पता है कि अगर आपको कुछ खरीदना है तो बैलेंस में आपको जो अमाउंट है आईएनआर बना के रखना होता है। उसके बाद आपको पता है कि फीस 0.472% आपको फीस देनी पड़ती है, ऑलमोस्ट 0.5% हो जाती है ये अप्रॉक्स, ठीक है। और जो इंक्लूडिंग एप्लीकेबल टैक्सेस हैं, इसका मतलब है कि आपको 18% जो फीस के ऊपर जीएसटी है वो भी देनी पड़ती है, जो कि टैक्स है, ठीक है। तो यहाँ पर लिमिट ऑर्डर ऑप्शन इस तरीके से काम करता है। आप अपने मन मर्जी के मुताबिक प्राइस रखें, फिर क्वांटिटी रखें और फिर उसका जो आईएनआर है वो इतना बन जाता है। उसके हिसाब आप जैसे ही बाय यूएसडीटी पे क्लिक करेंगे तो आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे ही ये सत्तासी रुपये पे पहुंचेगी वैसे ही आपका जो बाइंग है वो हो जाएगी। फीस ये लगेगी, आपके टोटल आईएनआर इतने बनेंगे और अमाउंट इतना खरीद जाएगा, ठीक है। एक और ऑप्शन होता है लिमिट के नीचे, जो कि होता है स्टॉप लिमिट। स्टॉप लिमिट का मतलब होता है कि एक साथ आप बाइंग और सेलिंग दोनों का डिसीजन यहां पर कर रहे हैं। मतलब स्टॉप लिमिट का मतलब है कि मैंने जैसे crypto मैंने यहां पे खरीदी अट्ठासी रुपए के आसपास में, जैसे crypto खरीदने जा रहा हूं, मान लेते हैं मैंने 87 में ही खरीदी, ठीक है, 87 में मैं crypto को खरीद जाएगी मेरी। लेकिन अब मुझे ये भी डर है कि 87 पे खरीदने के बाद मान लेते हैं यूएसडीटी और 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 नीचे जाती रही तो मेरी सेल भी हो जाए वो, क्योंकि मैं इतना ज़्यादा लॉस मान लेते हैं नहीं देखना चाहता। 87 पे खरीदी मैंने और मैं चाहता हूं कि 86 पे, मैं 86 से ज़्यादा लॉस नहीं देखना चाहता। तो जैसे ही 86 पहुंच जाए ना, मतलब 87 पे तो मेरी खरीद जाएगी, लेकिन 86 मतलब पहुंचते ही मेरी सेल भी हो जाएगी, ये मतलब बिक भी जाएगी, ठीक है। और कितनी क्वांटिटी, 10 क्वांटिटी मान लेते हैं, 10 ही हैं, आप चाहें तो आप 20 कर सकते हैं, उसके लिए उतने आईएनआर आपको मतलब देने होते हैं, ठीक है। तो ये हो जाता है स्टॉप लिमिट का ऑप्शन। यहाँ पर आप ये जो आइकन है छोटा सा, इस पर क्लिक करके पढ़ सकते हैं। Stop limit order is conditional trading offer, it get executed only when the market reaches a specific price set by you. मतलब जो प्राइस आपने सेट करा उसके हिसाब से आपकी जो बाइंग और सेलिंग है वो होगी। स्टॉप का मतलब है कि यहाँ पर आपकी जो स्टॉपिंग हो जाएगी, ठीक है, उससे ज़्यादा आपको लॉस झेलना नहीं पड़ेगा।
ये स्टॉप लिमिट, जो स्टॉप लिमिट का ऑप्शन होता है, ठीक है। यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं एक दो तीन चार ऑप्शन आपको देखने को मिल रहे हैं, लेकिन अगर आप लिमिट लगा दें तो यहाँ पर ऑप्शन हो जाते हैं तीन, क्योंकि अब वहाँ पर आपको एक ऑप्शन ये भी मिल गया है जो स्टॉप लिमिट है वहाँ पे, कि अब इससे ज़्यादा आपको लॉस देखना भी नहीं पड़ेगा, उससे ज़्यादा नीचे नहीं जाएगी, पहले ही सेल हो जाएगी, ठीक है। सेम चीज़ काम करती है सेलिंग में भी। सेलिंग में भी आप यही चीज़ कर सकते हैं, ठीक है, कि आप जैसे जितने भी आपके पास अमाउंट है तो बैलेंस में आपको यहाँ पर यूएसडीटी होंगे, बाइंग में आपके पास यहाँ पर आईएनआर होने चाहिए, सेलिंग में आपके पास यहाँ पर यूएसडीटी होने चाहिए, ठीक है। तो जो भी आपके पास यूएसडीटी होंगे पहले आप वो सेलेक्ट करेंगे, जिस प्राइस पे भी आप चाहते हैं उन्हें सेल करना, क्योंकि अभी प्राइस चल रहा है अट्ठासी रुपये, मैं तो चाहता ही नहीं अट्ठासी रुपये पे सेल करना, मैं चाहता हूँ कि नवासी रुपये पे सेल हों या फिर पूरे नब्बे रुपये पे सेल हों, ठीक है। तो मतलब नब्बे रुपये जैसे इसका प्राइस पहुंचे तो मेरी सेलिंग हो जाए, मतलब दो परसेंट ऊपर बढ़े तो मेरी जो crypto है वो सेल हो जाए। और यहाँ पर स्टॉप लिमिट का मतलब है कि मैं जैसे चाहता हूँ कि नाइन्टी रुपीज़ जैसे ये नाइन्टी पहुँचेगा तो वैसे ही मेरी जो यूएसडीटी है वो सेल तो हो जाएंगी, लेकिन अगर ऐसा हो जाए कि नाइन्टी की बजाय जैसे अभी तो अट्ठासी रुपये चल रहा है लेकिन नीचे आने लग जाए ये प्राइस, मान लेते हैं सत्तासी रुपये आने लग जाए, तो मैं यहाँ पर लगा देता हूँ सत्तासी रुपये, ठीक है, कि ये सत्तासी रुपये पे अगर पहुंच जाए तो मैं उससे ज़्यादा भी लॉस नहीं देखना चाहता, ठीक है, तो मेरी ये तब भी सेल हो जाए। मतलब अगर सत्तासी पे पहुंचा तो ऑलरेडी लॉस दिखाई दे रहा होगा, लेकिन उससे ज़्यादा अगर लॉस नहीं देखना चाहता मैं, उतना लॉस बहुत हो गया, तो मैं यहाँ पर सेट जो स्टॉप लॉस है वो लगा सकता हूँ, तो यहाँ पर ये सेल हो जाएगी, ठीक है। और वैसे तो 90 पे जैसे इसका प्राइस अगर ऊपर गया और 90 पहुंचा तो सेल हो ही जाएगी, लेकिन अगर नीचे आने लग गया सत्तासी पहुंचा तो भी ये सेल हो जाएगी। और यही अगर मैं लिमिट लगा दूं तो वो वाला ऑप्शन ही वो बंद हो जाता है, मतलब स्टॉप सेलिंग का। तो यहाँ पर मैं अगर इसको चाहूँ तो 90 लगा दूंगा तो 90 पे ही अब सेल होगी। 90 जब तक क्रॉस नहीं होगा, नीचे कितनी भी जाती रहे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कितनी भी एक रुपये हो जाए इसका प्राइस, सेलिंग नहीं होगी। जैसे ही 90 रुपये पे पहुंचेगी तभी सेलिंग होगी। लेकिन अगर मैं स्टॉप लिमिट लगा देता हूं, मतलब कि मैं एक पॉइंट से ज़्यादा नीचे नहीं चाहता जाने देना, ठीक है, कि इससे ज़्यादा भाई मैं नहीं झेलना चाह रहा और इससे पहले मेरी सेल हो जानी चाहिए, तो स्टॉप लिमिट, ठीक है, बाकी लिमिट। तो ये बाय और सेल होती हैं crypto की, ठीक है। मैंने आपको पूरा एक्सप्लेन कर दिया। ट्रेड हिस्ट्री यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरा wazirx प्लेटफॉर्म पे कितने कितने टाइम पे क्या क्या ट्रेडिंग वगैरह हो रही है। अभी तो खैर टाइम थोड़ा तीन बज के पाँच मिनट हो रहे हैं ये सुबह के, तो मैं काफ़ी सुबह सुबह के टाइम पे, हालांकि काफ़ी देर रात को ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तीन बज के पाँच मिनट हो रहे हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप मतलब ये चीज़ें यहाँ पर देख सकते हैं। बाकी जो आपके ऑर्डर्स होते हैं ओपन ऑर्डर्स, मतलब जो भी आप ऑर्डर लिमिट ऑर्डर ऑप्शन में लगाते हैं ना, वो सारे ओपन ऑर्डर होते हैं, वो तुरंत एग्जीक्यूट नहीं होते, क्योंकि मार्केट में अभी जो प्राइस चल रहा है, अभी जो प्राइस चल रहा है वो और जो आपने प्राइस लगाया उसमें तो अंतर होगा, इसीलिए वो ओपन ऑर्डर में आ जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर वो सारे आपको जितने भी जैसे आपने ऑर्डर लगाए हों वो आपको देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से crypto की बाय या सेलिंग यहाँ पर यूएसडीटी में होती है। जो ये नया इन लोगों ने थोड़ा सा कर दिया इंटरफेस, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड सा लग रहा है पहले से, लेकिन है आसान ही अगर देखने जाए तो। बाकी अगर आप चाहें तो स्टार का ये जो ऑप्शन है इसको लगा सकते हैं, तो आपको यहाँ पर ये फेवरेट्स में दिखने लग जाएगी, ठीक है। अब बात आती है cryptocurrency से cryptocurrency खरीदने वाली। तो यहाँ पर क्या होता है कि आपके पास सिंपल वही है, आपके पास यूएसडीटी होनी चाहिए बैलेंस में, यूएसडीटी होनी चाहिए और आप यूएसडीटी से आप कोई crypto खरीदते हो। प्रोसेस सारा सेम ही होता है, लिमिट, स्टॉप लिमिट, मतलब आप यूएसडीटी इससे नीचे ना जाए, परसेंटेज में वहाँ पर काम होगा फिर, ठीक है। अगर आप इसको यहाँ पर वन सेवन से करके वन एट कर दें तो यहाँ पर ये फोर परसेंट हो गया, ठीक है। तो परसेंटेज में आपको देख के करनी पड़ेगी कि इससे नीचे ना जाए सेल हो जाए, इससे ऊपर जाए सेल हो जाए। लिमिट में इस प्राइस को जैसे बाय है तो लिमिट में जैसे ये जैसे अभी वन सेवन है तो वन सिक्स, मतलब सेवन परसेंट जैसे ही नीचे गिर जाए, मतलब मैंने ज़्यादा ही कुछ कर दिया, वन सेवन फाइव, ये one seven three, one seven one, ये इतनी नीचे गिर जाए तो मेरी बाइंग हो जाए। तो इस तरीके से आप परसेंटेज वगैरह देख सकते हैं और स्टॉप लिमिट लगा सकते हैं। वही सेम है, बस यहाँ पर क्या है आईएनआर का यूएसडीटी हो गया है बस। लेकिन एक और चीज़ बदली है जो कि है फीस। फीस लग रही है आपकी 0.2%, लेकिन एक परसेंट टीडीएस भी लग रहा है। cryptocurrency से cryptocurrency खरीदने में आपको एक परसेंट टीडीएस भी देना पड़ता है और 0.2% फीस देनी पड़ती है। लेकिन आईएनआर से cryptocurrency खरीदने में आपको 0.427 की फीस और कोई टीडीएस नहीं देना पड़ता। लेकिन सेलिंग के टाइम आपको पता ही है टीडीएस देना पड़ता है, ठीक है। तो इस तरीके से कुछ चीज़ें wazirx के अंदर cryptocurrency बाय और सेलिंग करते टाइम काम कर रही हैं एक्सचेंज के ऑप्शन में। जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि आपके प्राइस के मुताबिक, आपकी मर्जी के मुताबिक cryptocurrency यहाँ पर आपके प्राइस पे खरीद जाएगी। उससे पहले कोई ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं होगा जब तक आपका डिजायर्ड प्राइस जो है वो क्रॉस नहीं होगा, ठीक है। तो ये था पूरा मतलब ट्यूटोरियल वीडियो ये एक्सचेंज ऑप्शन का पूरा डिटेल में। अगर अभी भी आपका कोई सवाल है तो ज़रूर उसे कमेंट कीजिए, आपको आपके सवाल का जवाब मैं जल्द से जल्द देने की कोशिश करूंगा। अगर आप wazirx से रिलेटेड कोई भी वीडियोस वगैरह चाहते हैं देखना तो उसके लिए कंप्लीट प्लेलिस्ट की मैंने लिंक बना, कंप्लीट प्लेलिस्ट बना रखी है, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। ज़रूर क्लिक करके आप कोई भी wazirx से रिलेटेड डाउट है तो आपको यहाँ मिल जाएगा, आप क्लिक करके ज़रूर देख लीजिए। हमारी ये वीडियो लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अपना ध्यान रखिए, हैप्पी इन्वेस्टिंग, सेफ इन्वेस्टिंग। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में।